हेलो आवरीवं मैं अंकुर आखोशवामी मान लिजे आप सब वोकिंग एं आप सब किस सालरी आती है कहीं ने कहीं आप जॉब कर रहे हो तो अगर सालरी आ रहे हो तो क्यों ना सालरी को सेव किया बट सबसे सबसे बड़ी दिक्कत होती है सेविंग हो नहीं पाती बहुत सारे ऐसे लोग है जो खर्चीले है सेव नहीं कर पाते अपने पैसे तो उनके लिए एक सबसे बेस्ट आप्शन है वो है इन्वेस्ट्मेंड करना पैसे को सेव ना करके उसको इन्वेस्ट करें बट स सबसे बेस्ट तरीका होता है इन्वेस्ट करने का वो है S.I.P. अब ये क्या होता है S.I.P. चलिए जानते हैं S.I.P. का मतलब systematic investment plan ये एक तरह का mutual fund का option होता है जो आपको ये opportunity देता है कि एक छोटा amount हर महीना आप invest कर सकते हैं आप जो invest करना होगा आपको जैसे mutual funds में asset management companies होती हैं जहां पे आप पैसे लगाते हैं सेम उसी तरह आपको asset management company के fund में पैसे डालने हैं हर महीना एक specific amount मान लीजे आपने एक fund में 1000 रुपे हर महीना डालना शुरू किया अब ये पैसा आपको return कैसे देगा ये समझते हैं जैसे share market में होता है share की price हर company के अपने shares होते हैं उसके particular price होता है उसी तरह SIP में होती है units जैसे shares वैसे unit और जैसे share की price होती है वैसे ही unit की जो value होती है उसे हम कहते है net asset value assume करिए कि आपने 1000 रुपे हर महीने invest करना शुरू किया और 1000 रुपे क्या है आपकी total value 1000 रुपे जिसमें से आपकी जो net asset value है आपके fund की वो होगी 20 रुपे ये हम assume कर रहे हैं आपका जो हर महीने है investment वो है 1000 रुपे और net asset value है 20 रुपे तो आपकी unit हो जाएगी 50 यानि कि total जो 50 है वो आपकी unit है आपके net asset value 20 है और आपका जो total investment है एक महीने का वो है 1000 रुपे यानि कि जो net asset value है ये जब increase होगी तो आपको return मिलता है अभी अगर 20 रुपे है यही अगर 40 रुपे होगी तो आपने जो 1000 रुपे invest किया है वो 1000 रुपे हो जाएगा direct 2000 रुपे है तो guys इसी तरह आपकी जो SIP है वो काम करती है और जो interest यानि कि जो return मिलता है वो compound पे मिलता है interest पे interest मिलता है ये SIP का process होता है ये best तरीका है इस वक्त अगरा working है और अपना पैसा invest करना चाहते है with good return and guys as per the history कई सारे fund के performance को analyze करके ये समझा गया है कि जितने लंबे period का SIP कराएंगे उतना जादा return होगा तो मैं आपको यही suggest करूँगा कि 1000 रुपे हर महीन अपने salary से निकालिए और किसी ना किसी best fund में invest करिए at least 10 साल भी करेंगे तो आपको एक बहुत अच्छा return मिलेगा thank you so much guys, thanks a lot